कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। इस वीडियो में मैं आपको TransmissionMode के बारे में बताऊंगा। तो ComputerNetworking का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक में से ये भी एक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे TransmissionMode होता क्या है, कितने टाइप का होता है, उन सभी टाइप्स को फिगर के साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो स्टार्ट करता हूं, what is TransmissionMode। Full explanation मतलब सभी चीज़ें आएंगी। TransmissionMode means transferring of data between two devices connected over a network. TransmissionMode का मतलब होता है कि डेटा को ट्रांसफ़र करना, दो डिवाइस के बीच में डेटा का ट्रांसमिशन ही TransmissionMode कहलाता है। और आप data transmission दो डिवाइस में तभी कर सकते हैं जब वो दो डिवाइस Network से कनेक्ट रहेंगे, तभी तो आप कर पाएंगे। अगर कोई डिवाइस कनेक्ट ही नहीं है तो कैसे कर पाएंगे? पहले कनेक्ट करना पड़ेगा Network से, जिस भी Network में आप करना चाहते हैं। अभी इसका सेकेंड नेम क्या होता है? It is also known as mode of communication. Exam में तो ये सेकेंड नेम ही पूछेगा, mode of communication को ही TransmissionMode बोलते हैं, ठीक है। अभी एग्जाम में एमसीक्यू में एक ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि TransmissionMode कितने टाइप का होता है। There are three types of transmission mode. पहला होता है Simplex, सेकंड होता है Half Duplex, थर्ड होता है जो कि लास्ट है FullDuplex. तो अभी चलो इन तीनों को डिटेल में फिगर के साथ डिस्कस करते हैं कि ये होते क्या हैं। पहला टाइप हो गया हमारा SimplexMode. ये क्या होता है? In this mode of communication data can be sent only one direction. SimplexMode में अगर आप डेटा को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं, तो डेटा आपका केवल एक डायरेक्शन में ही सेंड होगा। यूनिडायरेक्शनल मतलब केवल एक डायरेक्शन। इस फिगर को देखो, मान लो ये सेंडर है, तो ये देखो डेटा भेज रहा है, इस डायरेक्शन में डेटा जा रहा है रिसीवर के पास, तो अब सिर्फ डेटा इसी डायरेक्शन से जाएगा, इस डायरेक्शन से कभी नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि इसने डेटा भेजना स्टार्ट कर दिया है और ये हमेशा रिसीव ही करता रहेगा। Example loud speaker. Loud speaker में क्या होता है, लाउड स्पीकर हमेशा सेंडर से डेटा को रिसीव करेगा और आपको साउंड प्रोड्यूस करके देगा। तो एग्जाम में एमसीक्यू में क्या बोलेगा कि लाउड स्पीकर किसका एग्जाम्पल है, आपको बोलना है SimplexMode का। और होता है कीबोर्ड मॉनिटर। कीबोर्ड से भी आप केवल एक ही डायरेक्शन में डेटा भेज सकते हैं, उधर से वापस कभी नहीं आएगा। मॉनिटर में आप सिर्फ डेटा को देख सकते हैं, ये नहीं कि उधर से डेटा आप वापस भेज सकते हैं। जहाँ भी केवल एक डायरेक्शन में डेटा जाएगा वो हो गया SimplexMode. अभी सेकंड क्या होता है, Half Duplex मोड। ये क्या होता है, इसका नाम ही है Half Duplex मोड, मतलब ये आधा काम करेगा।
In this mode of communication a sender can send the data as well as receive the data but not at the same time. यहीं पे सारा कहानी उल्टा पड़ गया। आपका ये जो सेंडर है डेटा सेंड भी करेगा और रिसीव भी करेगा, लेकिन एक टाइम में नहीं करेगा, तो क्या फ़ायदा, कोई फ़ायदा नहीं। वॉकी टॉकी इसका एग्जाम्पल है। इसमें क्या होता है, ये आर्मी में ज़्यादातर बात करने के लिए यूज़ किया जाता है कैप्टन से। अगर कैप्टन बोलेगा तो आपको सुनना होगा और आप बोलेंगे तो कैप्टन को सुनना होगा, लेकिन दोनों एक टाइम में नहीं बोल सकता। तो एग्जाम में एमसीक्यू में पूछेगा वॉकी टॉकी किसका एग्जाम्पल है, तो आपको बोलना है Half Duplex मोड का एग्जाम्पल है वॉकी टॉकी। तो इसका नाम ही था Half Duplex, मतलब आधा काम करेगा, या तो सेंड करेगा या रिसीव करेगा, बट सेम टाइम में नहीं करेगा। पहले वाले का नाम था simplex mode. उसमें क्या होता है, बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आप सेंडर से डेटा सेंड कर दो, रिसीवर रिसीव करता रहेगा। अभी लास्ट टाइप मैंने बोला Full Duplex मोड, वो क्या होता है चलो देखते हैं। सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला Transmission Mode होता है Full Duplex मोड। ये हमारा सबसे लास्ट टाइप है Transmission Mode का। ये क्या होता है, इसका नाम देखो फुल है, मतलब पूरा काम करेगा ये। In this mode of communication the sender can send as well as receive the data. On the other hand receiver can receive as well as send the data at the same time. At the same time में ही पूरी कहानी आपको पता चल गई होगी कि मान लो अगर ये सेंडर है, ये कुछ डेटा सेंड कर रहा है, तो ये डेटा रिसीव भी करेगा और ये रिसीवर भी उसी समय में डेटा इधर से भी सेंड कर सकता है और ये रिसीव करेगा। मतलब एक टाइम में ही डेटा का सेंडिंग भी हो रहा और रिसीविंग भी हो रहा, उसी को बोलते हैं Full Duplex मोड। सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला यही है। इसका एग्जाम्पल क्या है, टेलीफोन Network. आज हम जब भी मोबाइल फ़ोन से बात करते हैं किसी से, तो हम इधर से भी बोल सकते हैं और जो उधर हमारे कॉलिंग को रिसीव कर रहा है वो भी बोल सकता है, सेम टाइम में दोनों बोल सकते हैं। तो आज यही ज़्यादा यूज होता है क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि पहले आप बोलो मैं सुनूंगा, फिर मैं बोलूँ आप सुनोगे, नहीं, सेम टाइम में सारा काम हर कोई करना चाहता है, इसीलिए बोथ डायरेक्शन। एग्जाम में एमसीक्यू क्या बनेगा, टेलीफोन Network किसका एग्जाम्पल है, आपको क्या बोलना है, Full Duplex मोड का एग्जाम्पल है टेलीफोन Network. इसमें दोनों साइड में सेम टाइम में डेटा सेंडिंग रिसीविंग होगा। तो इस वीडियो में मैंने आपसे जो जो बोला था सभी पॉइंट मैंने बता दिया। Transmission Mode क्या होता है, कितने टाइप का होता है, फिगर सहित तीनों को डिटेल में बताया, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा वो भी बताया। वीडियो पसंद आया हो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पे नए हैं SUBSCRIBE कर दो।